आज की रंगोली का डिज़ाइन देख के आपको थोड़ा बहुत अनुमान तो हो ही गया होगा कि हम क्या बना रहे हैं। जी हाँ, har har mahadev. नमस्कार दोस्तों, मैं chandanivishwa आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल chandanivishwa में हार्दिक स्वागत करती हूँ। तो आज की हमारी रंगोली डिज़ाइन भी बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाली है क्योंकि मैंने ये रंगोली baba vishwanath मंदिर में बनाई थी। जी हाँ, रामोत्सव के अवसर पर मुझे भी यहाँ पे रंगोली बनाने का शुभ अवसर प्राप्त हो गया। तो baba vishwanath की ही कृपा है कि उन्होंने फिर से एक बार और भी इतनी जल्दी मुझे दोबारा से अपने चरणों में, अपने स्थान में, अपने धाम में मुझे रंगोली बनाने का एक और मौका दे दिया। तो बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं हम उनके और बाबा ऐसे ही हम सब पर अपनी कृपा बनाए रखें। बहुत ही दयावान हैं हमारे बाबा और आप लोग भी आइए, उनका दर्शन कीजिए और अपनी विशेष उनसे मांगिए, वो तो बिन मांगे ही बहुत कुछ दे देते हैं। तो जैसा कि अभी आप देख रहे होंगे कि आप लोगों को समझ में थोड़ा बहुत तो आ ही रहा होगा कि मैं यहाँ पे क्या बना रही हूँ। तो मैं यहाँ पे अयोध्या का राम मंदिर से रिलेटेड मैं यहाँ पे मंदिर बना रही हूँ। मैंने प्रॉपर अयोध्या का मंदिर यहाँ पे तो नहीं ड्रॉ किया है, बट कुछ उसी से मिलता जुलता मैंने स्ट्रक्चर यहाँ पे बनाया था। और मैं ये जब रंगोली बना रही थी, ये काफ़ी मॉर्निंग का समय है, लगभग छः बजे का ही, और बहुत ठंड है यहाँ पे। इस टाइम जब मैं रंगोली बना रही थी तो काफ़ी ठंड थी। बाईस जनवरी के टाइम में तो आप लोग को पता ही है कि उस दिन बहुत ज़्यादा ठंड पड़ी थी। तो उसी दिन हम लोग ये रंगोली बनाए थे। आ, मैंने ही बनाया था और मैं यहाँ तक पहुँची क्योंकि मैं नमामि गंगे टीम से जुड़ी हुई हूँ, जैसा कि आप लोग जानते हैं। तो उसी टीम के द्वारा मुझे ये सौभाग्य मिला था और उनके द्वारा ही मैं वहाँ तक पहुँची और वहाँ पे रंगोली बनाने का मुझे शुभ अवसर प्राप्त हुआ था। और वो भी ऐसे दिन जिस दिन प्रभु श्री राम जी का भव्य मंदिर का जिस दिन प्राण प्रतिष्ठा था उस दिन, यानी कि बाईस जनवरी को। तो मैं बहुत ही खुशनसीब हूँ, बहुत ही सौभाग्यशाली हूँ कि मुझे उसी दिन अपने काशी विश्वनाथ धाम में रंगोली बनाने का शुभ अवसर प्राप्त हुआ। तो जैसा कि अभी आप देख रहे होंगे, मैं यहाँ पे जितना भी वर्क है मैं यहाँ पे सब कुछ अपने हैंड से ही कर रही हूँ। मतलब इसमें टूल्स का बहुत ही कम यूज़ हुआ है क्योंकि जो भी मंदिर का स्ट्रक्चर है उसको प्रॉपर हैंड से ही जितना हम अच्छे से बना सकते हैं उतना अच्छा टूल्स से बहुत ही मोटा मोटा बनता है। मतलब हाथ से एकदम पतला और बारीकी जैसे चाहे वैसे हम डिज़ाइन बना सकते हैं। टूल्स का भी यूज़ किया गया है बट लेकिन बहुत कम किया गया है, जो कि थोड़ी बहुत डिटेलिंग वगैरह जो देना था उसके लिए मैंने टूल्स का यूज़ किया था। काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था। मॉर्निंग में इतनी सुबह उठ के जाना, वो भी इतनी ठंड में, इतना कोहरा था कि मैं क्या ही बताऊँ आपको। बट कहते हैं ना, जहाँ चाह होती है वहाँ राह हो, हो ही जाती है। और बाबा खुद अपने दरबार में मुझे बुलाए रंगोली बनाने के लिए तो ठंड क्या ही लगेगी, आप लोग समझ ही सकते हो। तो देख रहे होंगे आप कि मेरा यहाँ पे आ, हाथ पैर कभी-कभी फुल वीडियोस तो नहीं है बट थोड़े-थोड़े छोटे-छोटे शॉर्ट्स लिए थे हमने, आ, मेरी स्टूडेंट्स ने लिए थे ये वीडियोस, सारे छोटे-छोटे शॉर्ट्स लिए थे, तो वही वीडियोस मैं आप सब तक शेयर कर रही हूँ। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये प्यारी सी श्री राम जी की स्पेशल रंगोली डिज़ाइन अच्छी लगेगी। और जितने भी बनारसी हैं या फिर जो भी ये वीडियोस देख रहे हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe ज़रूर करिएगा, लाइक करिए, कमेंट करिए और मुझे सपोर्ट करिए कि मैं अच्छे अच्छे वीडियोस आप सब तक ऐसे ही पहुंचाती रहूं और आप लोग का प्यार हमेशा हमारे साथ बना रहे। तो जैसा कि अभी आप देख रहे हैं, मैं यहाँ पे थोड़ी बहुत जो भी डिटेलिंग वाला पार्ट था हम यहाँ पे अपना कंप्लीट कर रहे हैं। येलो कलर, थोड़ा सा ब्राउनिश, थोड़ा सा ऑरेंज, थोड़ा सा रेड, मतलब पूरे कलर को मिक्स करके मैंने हाईलाइटिंग और डार्क पोर्शंस को यहाँ पे दिखाया है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा टाइम तो बहुत कम था बट लेकिन मुझे सारी चीज़ें अपनी दिखानी थी, बनानी थी। और वहाँ पे बहुत बड़े-बड़े अधिकारी आए थे। आपको वीडियो में बीच-बीच में दिखेगा भी कि सिर्फ रंगोली ही नहीं, वहाँ पे जो भी इवेंट हो रहे थे बाईस जनवरी को, वो इवेंट्स भी आपको थोड़े बहुत इसमें दिखेंगे कि कितनी ज़्यादा तैयारियाँ चल रही थी। बहुत ज़्यादा भव्य रूप से हमारे बनारस में भी shree ram mandir से रिलेटेड यहाँ पे भी प्रोग्राम हुए थे, काफ़ी अच्छा हुआ था। मतलब पूरा मॉर्निंग से लेके नाइट तक का पूरा शेड्यूल फिक्स था और उसी बीच में हम अपना रंगोली बनाए थे। जब मैं रंगोली बना के अपने घर आई थी, फिर मैंने न्यूज़पेपर में देखा था कि इसके चारों तरफ जो काशी विश्वनाथ डमरू दल के जो सदस्य हैं वो लोग इसके चारों तरफ खड़े होके डमरू वादन कर रहे थे। जो लोग भी बाईस जनवरी को baba vishwanath मंदिर में गए होंगे उनको पता होगा और उन्होंने ये रंगोली ज़रूर देखी होगी। बस इसमें यही है कि आ, मेरा नाम तो इसमें लिखा हुआ था बट कोई लोग मुझे देखा नहीं देखा। बहुत सारे लोग जब मैं बना रही थी तो मुझसे मिलने बहुत सारे लोग आए थे, क्योंकि मैं यहाँ पे लगभग तीसरी बार यहाँ पे रंगोली बनाने गई थी। तो बहुत सारे लोग ऐसे थे कि जो मुझे पहले से ही देखे थे फर्स्ट टाइम जब मैं बनाई थी, तो सेकंड टाइम में भी कुछ लोग जान गए, थर्ड टाइम बनाने में तो और भी ज़्यादा लोग जान ही जाएंगे। तो काफ़ी सारे लोग आए थे, मुझसे मिले, अ, मेरे साथ फ़ोटोज़ वगैरह लिए, <laughs> मुझे थोड़ी बहुत अच्छी फीलिंग आ रही थी। और ये सब कुछ आप सब की वजह से है। मैं आप सबका बहुत बहुत thank you कहना चाहूँगी कि आप लोग हमेशा मुझे इतना सपोर्ट करते हो, मुझे प्यार करते हो, मेरी रंगोली को पसंद करते हो। जब मैं बना रही थी वहाँ पे भी सब लोग बहुत ज़्यादा भीड़ लगा दिए थे, काफ़ी भीड़ लग गई थी। बट हमारे एस डी एम साहब वहाँ पे थे, काफ़ी सारे पुलिसकर्मी थे, काफ़ी सारे अंकल लोग थे, नमामि गंगे टीम के सदस्य लोग थे। तो आ, मैं इन सब चीज़ों से बच जा रही थी, मेरा तो ध्यान भी नहीं जा रहा था कि कौन-कौन है, क्या है, कैसे नहीं है। जब मेरी रंगोली पूरी तरीके से जब बन गई थी तब मैंने देखा कि कितने सारे लोग खड़े हैं और क्या-क्या लोग कर रहे हैं, कोई फ़ोटोज़ ले रहा है, कोई वीडियोज़ ले रहा है, कोई कुछ कर रहा है। तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था और ये सब कुछ सिर्फ और सिर्फ baba vishwanath की कृपा से है। मैं हमेशा चाहूँगी कि ऐसे ही हमें हमेशा मौका मिलता रहे उनके दरबार में बनाने का, क्योंकि वही है जो मुझे यहाँ तक पहुँचाए हैं, मुझे हिम्मत दिया है। वरना हर किसी के अंदर इतनी कहाँ हिम्मत होती कि वो खुद से कुछ कर पाए, वो भी अकेले दम पे। तो मेरे लिए तो ये बहुत बड़ी बात है और बाबा ही है मेरे सहाय हैं, वही मेरे माता पिता सब कुछ है, फ्रेंड है, बंधु हैं, आप लोग भी हो, बट एक होता है कि जिससे हम सारी चीज़ें अपनी कह सकते हैं, वो मेरे baba vishwanath ही हैं। और ऐसे ही हम हम पर, आप सभी पर, जो भी भक्तगण उनके पास जाएं और सभी की मुरादें विशेष पूरी करते रहें, बस यही मेरी कामना है। तो जैसा कि अभी आप देख रहे हैं हमारा मंदिर का थोड़ा-थोड़ा पार्ट आपको दिख रहा होगा, तो उसमें मैंने जो भी बीच-बीच के पार्ट में कुछ डिटेलिंग्स भी दी हैं, जो कि आपको videos के लास्ट में जब इसकी फुल videos आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। इसीलिए मैं बोलूँगी कि आप लोग प्लीज़ वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा, एंड तक देखिएगा, ताकि आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी कि मैंने यहाँ पे क्या-क्या बनाया था, कैसा एक्सपीरियंस रहा हमारा और किस तरीके का रंगोली डिज़ाइन हमारा निकल कर आया था। तो जैसा कि अभी आपको बीच का फिगर देख के समझ में आ गया होगा कि मैं यहाँ पे प्रभु श्री रामचंद्र जी का चेहरा बना रही हूँ। यहाँ पे मैंने प्रभु श्री रामचंद्र जी को का सिर्फ फेस ही नहीं, पूरी बॉडी बनाई है, पूरा फुल फेसेस में, फुल बॉडी में है, जिन्होंने अपने हाथ में धनुष पकड़ा हुआ है, लेफ़्ट हैंड नहीं राइट हैंड में पकड़ा हुआ है। इस तरीके का यहाँ पे मैंने ड्रॉ किया है। काफ़ी बड़े से हैं बीच में, मतलब पूरे बैकग्राउंड में मैंने पूरे मंदिर को बनाया है। मंदिर के सेंटर में मैंने यहाँ पे प्रभु श्री रामचंद्र जी की प्रतिमा को यहाँ पे बनाया है। थोड़ा बहुत हम अपने यहाँ पे जितना भी डिटेलिंग वर्क्स था उसको यहाँ पे देने का कोशिश किए हैं, क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा कम था और काफ़ी बड़ी थी, अकेले बनाने में काफ़ी समय लगता है, आप लोग जानते ही होंगे, बट फिर भी हो गया अच्छे से सब कुछ। बहुत ही अच्छा था, बहुत ज़्यादा अच्छा था, मतलब मुझे किसी चीज़ का वो नहीं है, बहुत अच्छा था, बहुत बढ़िया बना था। तो बस आप लोग से भी उम्मीद करते हैं कि आप लोग भी कमेंट में jai shree ram ज़रूर से लिखिएगा और मुझे बताइएगा कि आप मुझे आप मेरी videos कहाँ से देख रहे हो। तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करिएगा, अपना प्यार और आशीर्वाद हमेशा बनाए रखिएगा। तो जैसा कि अभी आप देख रहे होंगे कि मैं यहाँ पे उनके आइज़ बना रही हूँ, नोज़ को मैंने यहाँ पे ब्लू कलर से, जो उनके फेस के कलर से मैंने आउटलाइनिंग की है, जैसे कि हमारा थोड़ा सा फेस वाला पार्ट या फिर पूरा बॉडी स्ट्रक्चर हमारा डिफाइन हो सके, अच्छे से हमें सारी चीज़ें दिखें, समझ में आए। तो मैंने यहाँ पे बहुत ही डार्क कलर का यूज़ किया है <clears throat> उनके बॉडी को बनाने के लिए, प्लस जितने भी उनके बॉडी के स्ट्रक्चर था उसकी आउटलाइनिंग मैंने यहाँ पे डार्क ब्लू कलर से ही की है। अंदर की फीलिंग मैंने light sky blue, dark blue and white का शेड मिला करके उसको यहाँ पे किया है। इनका जब ऑर्नामेंट्स या इनकी जब ज्वेलरी हम बना रहे थे तो <clears throat> मेरी स्टूडेंट ने वीडियो रिकॉर्ड नहीं किए कर पाई थी, तो जैसा कि आप देख रहे होंगे मैं यहाँ पे दिख भी रही होंगी आपको <laughs> क्योंकि वो वीडियो रिकॉर्ड करते करते इतना थक गई थी और काफ़ी लंबा वीडियोस बना था, मतलब छोटे छोटे शॉर्ट्स भी काफ़ी ज़्यादा बन गए थे। तो वो थोड़ा सा घबरा गई थी क्योंकि मेरे साथ कोई ऐसा पर्सन नहीं है जो प्रॉपर फोटोग्राफर हो या वीडियोग्राफी करता हो। मेरे साथ जो लोग भी हैं वो लोग सब नॉन प्रोफेशनल है। मैं खुद से वीडियो रिकॉर्ड करती हूँ, जैसा कि आप लोग को पता है मैं ट्राइपॉड लगा के खुद से वीडियोस रिकॉर्ड करते हैं तो इतना हाथ शेक नहीं होता, बट उसने सब कुछ हाथ से ही रिकॉर्ड किया है तो इस वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा होगा, तो उसके लिए हम माफ़ी चाहेंगे। बट आप लोग आप लोग खुद इतने समझदार हो कि आप समझ सकते हो। तो जैसा कि अभी आप देख रहे होंगे मैंने यहाँ पे उनको भगवा रंग का ही या फिर केसरी रंग का ही कह सकते हैं, उनको मैंने वस्त्र पहनाया है और रेड कलर से उसकी डिटेलिंग दी है, आउटलाइनिंग की है। उसमें हल्का सा शेड लाने के लिए मैंने वाइट कलर का भी यूज़ किया है। अभी मैं उनके हाथों को बना रही हूँ। इस रंगोली की सबसे ख़ास बात यह है कि ये पूरी रंगोली राममय है, मतलब इसमें राम नाम लिखा हुआ है। और एक और ख़ास बात है कि इस रंगोली में मेरा नाम भी लिखा हुआ है, जिसको मतलब मुझे देख के काफ़ी अच्छा लगा। ये मेरी तीसरी या चौथी रंगोली होगी जब मैं कभी बाहर रंगोली बनाई और मैंने अपना रंगोली में रंगोली कलर से मेरा नाम खुद लिखा था। तो ये काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था। लोगों ने बोला भी था कि आप प्लीज़ अपने रंगोली में अपना ही नाम लिखिए ताकि और लोगों तक ये बात पहुँचे कि हाँ कौन बनाया है, आर्टिस्ट का नाम हमेशा होना चाहिए। तो मैंने हमेशा मैं लिखती थी बट चौक से साइड में लिखती थी, बट किसी ने मुझसे कहा कि आप अपनी रंगोली बनाए हैं, इतना सुंदर बनाए हैं, तो आपको अपना नाम अपनी रंगोली में रंगोली कलर से ही लिखना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे अपना नाम भी लिखा हुआ है। तो जैसे कि अभी आप देख रहे हो मैंने उनके जितने भी ज्वेलरीज थी मैंने वाइट कलर से सारी ज्वेलरी का पार्ट बनाया। तो जैसा कि अभी आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे बैकग्राउंड भी आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे कितने सारे डेकोरेशन हुए हैं। वहाँ पे सुबह से ही बहुत सारे मंत्रोच्चारण हो रहे थे, सुंदरकांड, मंगल का मंगल पाठ भी हो रहा था और भी बहुत सारे ऐसे चीज़ें थी जो आ, हम लोग पूजा पाठ में यूज़ करते हैं। मुझे तो पता भी नहीं था वहाँ पे क्या क्या हो रहा था, क्योंकि मैं जब से गई थी तब से वहाँ पे कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ हो ही रहा था। मतलब पूरे टाइम वहाँ पे मंत्रोच्चारण, भजन संध्या और भी बहुत कुछ इवेंट्स हो ही रहे थे। तो बहुत ही एक अच्छा इन्वायरमेंट था वहाँ पे जब मैं रंगोली बना रही थी, तो काफ़ी अच्छा लगा। थोड़ा सा स्पेसेस बचे हुए थे तो भाई jai shree ram लिखना तो बनता है। आप लोग भी प्लीज़ कमेंट में jai shree ram ज़रूर से लिखिएगा। तो मैंने यहाँ पे अपने स्पेशल टूल से यहाँ पे jai shree ram बड़ा सा लिखा था और उसके साइड में पूरे रंगोली के साइड में मैंने यहाँ पे राम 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 लिखा था। उसकी वीडियोस यहाँ पे रिकॉर्ड नहीं हो पाई है, बट आपको videos में देखने को मिलेगा कि मैंने यहाँ पे राम राम पूरे रंगोली में साइड के पोर्शंस में लिखा हुआ है, जैसा कि अभी आपको दिख रहा होगा। लास्ट में मैंने यहाँ पे हर हर गंगे नमामि गंगे का नारा भी लिखा था, क्योंकि हम नमामि गंगे टीम से गए थे वहाँ पे, तो उनका स्लोगन लिखना तो बनता है और बहुत ही अच्छा लगता है। हम गंगा जी से से भी इसको रिलेट कर सकते हैं, अपने baba vishwanath से भी रिलेट कर सकते हैं, प्रभु श्री राम जी से भी रिलेट कर सकते हैं। तो इसी उद्देश्य से मैंने यहाँ पे नीचे अपना जो भी स्लोगन था छोटा सा, वो मैंने यहाँ पे लिखा है। बीच के पोर्शन में मैंने थोड़ी सी डिज़ाइनिंग करने के बाद अपना यहाँ पे नाम भी लिखा हुआ है, आपको दिखेगा यहाँ पे मैं लिख रही हूँ जैसा कि आपको दिख रहा होगा। यहाँ पे मुझे इतनी खुशी हो रही थी कि मैं क्या ही बताऊँ, मतलब बहुत टाइम बाद अपना नाम रंगोली में, बहुत टाइम क्या मतलब एक महीने बाद ही मुझे ये रंगोली बनाने का मौका मिल गया था। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा मेरा टूल्स थोड़ा सा गड़बड़ हो गया था, बट कोई नहीं। यहाँ पे मैं लिख रही हूँ चांदनी chandanivishwa, जो कि मेरा रियल नेम है, मेरा नाम ही यही है, रियल नेम और छोटा नेम सब यही है, बस मम्मा मुझे प्यार से डुग्गू बुलाती है। तो थैंक यू सो मच।